आज का चैप्टर है foods foods we eat chapter six EVS में आज हम फ़ूड के बारे में जानेंगे। फ़ूड क्या है, क्यों है, ये कितने टाइप के होते हैं, ये सबके लिए ज़रूरी होता है, इसके रूप रंग अनेक होते हैं। चलिए सबसे पहले यहाँ पेज में जो बच्चे बैठे हुए हैं, उन बच्चों की बातों को हम लोग देखते हैं। यहाँ कुछ बच्चे बैठे हुए हैं और सभी पिछले रात क्या खाया था उसके बारे में डिस्कशन कर रहे हैं। ये सारे बच्चे एक दूसरे से बिल्कुल अलग, सभी का परिवार और फैमिली बिल्कुल अलग है और वे अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हैं। किसी ने कहा कि मैं तो दाल राइस पके आई हूँ, किसी ने कहा मेरे घर में पिछली रात खाना ही नहीं पका, किसी ने कहा कि मेरी मम्मी फ़िश बनाई थी और मैंने बहुत सारा खाया क्योंकि मैं बहुत पसंद करती हूँ। किसी ने कहा कि अम्मी ने मेरे घर पर खीर और पूड़ी बनाई थी बट मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं, इसलिए मैंने ऑमलेट खाया। किसी ने कहा कि मेरे घर में खाना नहीं था लेकिन मम्मी जिस घर में काम करती है वहाँ से नूडल्स लेके आई थी, मैं खा मैंने खाया है। और किसी ने कहा कि मैं पिछले रात बाजरा और गुड़ के साथ खाना खाया। किसी ने बताया कि मैं गुरुद्वारे में अपने दादाजी के साथ गया और वहाँ लंगर खा, खाना खाया, वहाँ दाल और चपाती बनी थी। इस पूरे कन्वर्सेशन में आपने देखा कि सारे बच्चे अपने अपने अलग अलग परिवार में अलग अलग स्थितियों में खाने के बारे में ही बात कर रहे हैं। इसमें ध्यान देने वाली बात है कि ये खाने अलग अलग तरह के हैं, जिसे हम वेजिटेरियन या नॉन वेजिटेरियन में बांटते हैं। कभी उसको हम सब्जी, दाल, रोटी या नूडल्स ऐसे में भी बांटा जाता है, क्योंकि जो चीज़ें होती हैं खाने खाना पकाने की जो चीज़ें होती है उसे पकाने के क्रम में अलग अलग रूप दे दिया जाता है। यहाँ ये भी हम देख रहे हैं कि कुछ परिवार ऐसे हैं जहाँ खाना उनके घर में अपने आप नहीं आता, बल्कि दूसरे के घर के सहारे आता है। खाना सबके लिए ज़रूरी है क्योंकि ये हमें खेलने कूदने और काम करने की ताकत देती है। आगे के पेज में आपको अपने पिछले रात जो खाना आपने खाया था उसकी लिस्टिंग करनी है। इसके अलावे कुछ डिस्कशंस भी करने हैं कि क्या कभी तुम भूखे रहे हो, क्या तुमने भूखे रहने का कारण या खाना नहीं मिलने का कारण सोचा, या भूखे रहे तो तुम्हें कैसा फील हुआ।
इस तरह के कई तरह के क्वेश्चंस हैं जिसे आपको सोच कर जवाब देना होगा कि कैसा फील होता है अगर इंसान भूखा रहे तो। उसके बाद एक टॉपिक है विपुल्स फैमिली, जिसमें विपुल के परिवार में उसकी दादी, माँ, पापा, मामी, मामा और छोटी बहन चुटकी रहती है। विपुल भुट्टा लाता है एक दिन और अपनी दादी को थमाता है खाने के लिए। वो कहता है जल्दी चलो, चुटकी से भी मिलना है और खाना है। तो विपुल की मम्मी विपुल को कहती कहती है कि तुम ऊपर जाओ और दादी माँ अपना खाना खा के तब आएगी, मैंने उनके लिए चपाती और दाल भिगो के रखे हुए हैं। और दादी माँ बोल पूछती है विपुल की माँ से कि क्या दाल में तुमने चीनी थोड़ा सा डाला है? नागपुर से वापस आने के बाद तुमने तो हमारे तरीके से दाल बनाना भूल ही गई हो। तो उसकी मम्मी कहती नहीं नहीं, मैंने ठीक वैसा ही टेस्ट का दाल बनाया है जैसा आप पसंद करती हैं। उसके बाद विपुल दादी माँ का खाना लेके ऊपर दौड़ता है और दादी माँ को जल्दी जल्दी आने को कहती है, कहता है। तो दादी कहती है कि मैं जब तुम्हारे एज का था तो ऐसे ही तेज़ दौड़ा करता था। विपुल ऊपर जाकर हाथ धोता है, भुट्टा मामी के हाथ में देता है और चुटकी को गोद में लेता है, लेकिन इतने में चुटकी रोने लगती है क्योंकि वो हंगरी है यानी भूखी है। उसकी मामी तुरंत उसे विपुल से कहती है कि चुटकी भूखी है और उसे गोद में लेकर दूध पिलाने बैठ जाती है। इस चैप्टर में तुमने देखा इस टॉपिक में कि विपुल की फैमिली में कई ऐसे लोग हैं जो अलग-अलग अवस्था में हैं। कोई बूढ़ा है तो कोई बच्चा है, कोई यंग एज का है, और उनके खाने में भी काफ़ी तुमने चेंजेस देखे। ये चेंजेस क्यों हैं ये भी अलग से जानना ज़रूरी है, जो हम लोग आगे फिर वापस आगे के वीडियोस में डिस्कस करेंगे। यहाँ इसी टॉपिक से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस, कुछ सवाल भी आपको दिए गए हैं। एक ट्राई आप भी कर सकते हो कि ये बच्चे बूढ़े और ओल्ड क्या-क्या चीज़ खा सकते हैं या क्या-क्या चीज़ नहीं खा सकते। इसके बाद आता है कि आ, हम लोग जो खाना खाते हैं, क्या वो खाना सभी लोग खाते हैं, सभी जगह के लोग खाते हैं? नहीं, ऐसा नहीं होता। हाँ, ये ज़रूर हो सकता है कि खाने का फॉर्म बदल जाता है। जैसे कि अगर चावल हम ले लें, चावल तो चावल से हमारे यहाँ जैसे दाल भात बना भात बनाया जाता है, उसी तरह किसी जगह पे उसको पुलाव के रूप में बनाया जाता है, कभी उसको डोसा बनाया जाता है, कभी उस चावल से खीर बना ली जाती है। चावल एक ही होता है, लेकिन उसके खाने को बदलने का, खाने को बनाने का ढंग जगह-जगह के हिसाब से, टेस्ट के हिसाब से बदल जाता है। तो आपको इसमें भी दिमाग लगाना है कि खाना बनाने का प्रिपरेशन जो होता है, वैरायटी ऑफ फ़ूड आइटम्स जो होते हैं, उसके मेन इंग्रेडिएंट तो सेम ही रहता है, बट उससे तरह तरह की चीज़ें बनती हैं। इनमें से आपने क्या क्या खाया है, क्या क्या टेस्ट किया है, या फिर कुछ ऐसे भी चीज़ें होंगी जिसको आपने टेस्ट तो नहीं किया बट सुना होगा। अगर सुना होगा तो आप उसमें से कुछ पसंद करते होंगे, कुछ नापसंद भी करते होंगे, या हो सकता है आपको ऐसा लगे कि कभी मौका आए तो मैं ये वाला चीज़ भी ट्राई करूँगा। हम सब भारत में रहते हैं। भारत में ही खाने के अलग अलग तरीके हैं। जैसे अगर हम बिहार में हैं तो दाल रोटी चावल ये सब खाते हैं। वहीं अगर हम वेस्ट की तरफ चले जाएँ, मुंबई और गुजरात की तरफ चले जाएँ, तो वहाँ लोग वही रोटी सब्जी खाते हैं, लेकिन उस रोटी का बनाने का आधार बदल जाता है। जैसे हमारे यहाँ गेहूँ से बनाया जाता है, वहाँ मोस्टली बाजरे वगैरह से, राजस्थान में बाजरे वगैरह से बनाया जाता है। उसी तरह अगर साउथ इंडिया में चले जाए तो वहाँ लोग अधिकतर चावल से बने डोसा, इडली, इन चीज़ों को खाया करते हैं। भारत में ही जब इतने अंतर पाए जाते हैं भोजन में, तो पूरे विश्व में भी ऐसे पाए जाते हैं। यहाँ कुछ अलग अलग जगह के लोगों के टेस्ट के बारे में बताया गया है। यहाँ तीन लड़की, दो लड़की और एक लड़का है। एक है जो हांगकांग से बिलोंग करती है। हांगकांग देश भारत से बाहर का देश है, और वहाँ वो कहती है कि वहाँ के लोग हम त, अब तक जो खाने की चीज़ों को देखते थे उसके अलावे भी कुछ अलग चीज़ों को खाते हैं, जैसे वे स्नैक्स खाते हैं और उसको खाने का खाने का जब मन करता है तो वो बगल के होटल में चला चली जाती है अपनी मम्मी के साथ, और वहाँ लिंग हू फेन नाम से वो डिश बनती है, खा वो खाती है। वहीं हमारे भारत का ही हिस्सा है कश्मीर, जहाँ मछली को मस्टर्ड ऑयल यानी सरसों के तेल में पकाया जाता है। लेकिन वही मछली जब गोवा में चले जाके उसने उससे एक बार खाने का मौका मिला तो पता चला वहाँ वो मछली नारियल के तेल में पकाकर खाया गया और मछली का टेस्ट भी अलग था, क्योंकि कश्मीर में वो जो मछली लेके उसे मिलती थी वो नदियों वाली, झील वाली मछली थी, जबकि गोवा में उसे जो मिला था वो सी फ़ूड था, यानी समुद्र की मछलियाँ थी। तो दोनों के जीवन यापन में अंतर होने के कारण उनका टेस्ट भी अलग था। वहीं एक लड़का है केरला का जो कहता है कि उसके बागीचे में, उसके कोर्ट यार्ड में दो चीज़ें उगती है और उन दो, दोनों ही चीज़ें उसे बहुत पसंद, बेहद पसंद है। एक बड़े लंबे से पेड़ में उगती है चीज़ है जो उगता है वो है नारियल, कोकोनट, और एक है जो ज़मीन के नीचे उगता है, वो हमारे यहाँ नहीं मिलता बट वहाँ मिलता है, उगा करता है, जिसे टैपियोका बोला जाता है। और इन दोनों चीज़ों को मिलाकर एक कड़ी जैसा बनाया जाता है जो केरला का फूड है। और वो बच्चा थॉमस, उसे ये फूड बहुत पसंद है। अब यहाँ हमने देखा कि कुछ लोग स्नैक्स खाए, कुछ ने फ़िश खाया और कुछ ने वेजिटेबल्स खाए। चूँकि वो अलग-अलग जगह में रहते हैं और वहाँ के खाने का तरीका, बनाने का तरीका, उनके कल्चर्स, रहन सहन सब अलग है, इसलिए कोई कोई भी खाना गलत नहीं है। खाने का तरीका और खाने के आइटम्स सही होने के कारण हमें वो पसंद हो या ना हो, लेकिन दूसरे के भी खाने की चीज़ों को हमें रिस्पेक्ट करना चाहिए। इसके बाद इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपको पता है कि वहाँ हमने अभी जो डिस्कस किया, जैसे मैंने केरला की बात की कि वहाँ टैपियोका मिलता है, हमारे यहाँ नहीं। ऐसे बहुत सारे रीज़न्स हैं जिसके कारण किसी ख़ास जगह पे ख़ास तरह के खाने फेमस हो जाते हैं या कुछ ख़ास आइटम्स फेमस होते हैं और उसी आइटम से, उसी इंग्रेडिएंट से तरह तरह की चीज़ें बनाई जाती है जो एक फूड आइटम के नाम से जाना जाता है। यहाँ पर कुछ ऐसी लिस्ट बनाई गई है, आप इसमें से ढूंढो, देखो कि इसमें से आप कौन सा चीज़ खाए हो, कभी खाए हो या नहीं खाए हो। अगर खाए हो तो वो तुम्हें कैसा लगता है, उसके बारे में आपको यहाँ पे बनाना है। मैंने जितनी भी टॉपिक्स के बारे में बात की इस चैप्टर से, इसके बारे में विस्तृत जानकारी अगले वीडियोस में टॉपिक बाय टॉपिक आप आपको मिलता रहेगा। इसलिए पहले इस चैप्टर को पूरी तरह एक बार पढ़ लो, उसके बाद नेक्स्ट वीडियोस में टॉपिक वाइज उन चीज़ों को ध्यान दो और फिर आगे हम लोग इस पूरे चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। That's all for today. Good day.